नमस्कार कबर समय जगत में आपका स्वागत है मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तवाम खबरों करवाकर बाकी नहर अधूरी छोड़ दी गई है और राशी को ड़कार लिया गया इस आरूप का खंडन करते हुए सरपंच बालकरश्न पंचेश्वर ने बताया कि उनके द्वारा 700 मीटर की दूरी तक कारे करवाया गया है और 11,000 रुपए की राशी बची हुई है जिस राशी से जाड़ी कटाने का कारे करवाया जाएगा इस नहर को लेके इस नहर को लेके इस नहर में पूरा पूर्ण काम नहीं हुआ है 300 मीटर तक काम हुआ है बोड में मुख नहर से मुख नहर से लेके कनिया के खेट तक काम होना था वो काम नहीं हुआ प् bursting को सिकाध कीए थे सरपंच के पास कई धवाने सरपंच के पास धवाब। प एक ग편 प पहरники में हर्च मेलों सरपंच को दे-डियें के वेलों इस अब कं कुछा मुआ धेडिये अजिसे तो जैसे टाल मटूल कर रहे हैं तो जैसे आगे जैसे आप पानी नहीं पहुंच टेल में तो क्या करना जाओगे आगे प्रसासंत्य जीला मजिस्टेट को देना पड़ेगा है क्यापन आवेदार वही अब समस्या का निराकड़ कर रहे हैं तो पड़ेगा पानी तो जैसे आप पूरा नहीं हुआ है काम बन चंब जया गया तो एरी किसरी राग से किराम पंचाय का महिए को इजेंस्य पनाए गया उस नहर की लंबाई है एक हजार मीटर में हमको 2,32,000 में हमको जाड़ी कटाई का मिला हमने जाड़ी कटाई का कार शुरू किया लेकिन मौसम को और किसानों को देखते हुए लेका लतीव के कारण हमने हजार मीटर में सफाई नहीं करवाया है हमने सफाई करवाया है 700 मीटर में लेकिन सामने नहर की खुदा ही करवा दिया गए है आने वाज़े समय को देखते हुए ताकि 300 मीटर भज भी जाए तो दुबार हम प्रिये से लेकर जाड़ी की सफाई कर दी जाएगे पुरी राशी का मतलब हो गया हुए अभी राशी हमाद पाद दस से जार हजाद रुपर बचा है वहां के किसान लोग आये थे मैंका पांच लड़के नौजवान रहा जाओ और एक सब्सक्ता में जाड़ी कटाई काम आप दूरुस कर दो ताकि पानी आजके ठेट में आसार पांच लड़के अड़के आप काम सुरू कर दो एक सब्सक्ता में जाड़ी कटाई कार हो सकता है खबर समझगत के लिए लाल बर्रा से विजयर रजक की रिपोर्ट हम एक सब्सक्ता में हरता है